नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। तो अभी हाल ही में आपको मालूम होगा कि कल परसों का ही बात है जब iran ने israel पे 200 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया है। तो उसी चीज़ को लेकर यहाँ पे यूएस के जो महासचिव हैं antonio guterres, तो इन्होंने एक बयान जारी किया, twitter पे पोस्ट किया है। तो उस चीज़ को लेके, उस पोस्ट को लेके यहाँ पे israel खफा है इसने, और इतना खफा है कि इनको जो है यहाँ israel के ज़मीन पे बैन कर दिया गया है कि अगर वो israel के ज़मीन पे कदम भी रखें तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा। इस हद तक गुस्सा है। तो वो क्यों गुस्सा है, किस लिए गुस्सा है, क्या स्टेटमेंट था, क्या जारी किया गया था, तो वो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। israel ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव पर प्रतिबंध लगाया, iran की निंदा ना करने पर भड़का, क्योंकि आपको मालूम है iran जो है 200 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया और इन्होंने पोस्ट में उनकी निंदा करना चाहिए पर वो निंदा किए नहीं। मध्य पूर्व देश में बढ़ते तनाव के बीच israel ने संयुक्त राष्ट्र यूएन के महासचिव antonio guterres पर प्रतिबंध लगा दिया है। israel के विदेश मंत्री israel कैट्रेज ने बुधवार को कहा कि वह यूएन महासचिव गुटेरेस को देश में प्रवेश करने से रोक रहे हैं क्योंकि उन्होंने israel पर iran के मिसाइल हमले की स्पष्ट रूप से निंदा नहीं की है। स्पष्ट रूप से मतलब कि जो कहना चाहिए वो कहा नहीं है। कैटेज ने कहा कि iran के खिलाफ आवाज उठाने में गुटेरेस विफल हैं, इसलिए वह israel में आवंचित हैं, वो यहाँ पे नहीं आ सकते हैं। आगे क्या बोले कैटेज? रिपोर्टर्स के मुताबिक कैटेज ने कहा कि जो israel पर iran के जघन्य हमले की साफ निंदा नहीं कर सकता, जैसे कि दुनिया के लगभग सभी देशों ने किया है, वह israel की धरती पर पैर नहीं रख सकता है, वो हकदार नहीं है। क्योंकि आपको मालूम है iran का बहुत देश जो है निंदा कर रहा है, पर जो israel की निंदा नहीं कर रहा है वो यहाँ पे israel के धरती पे कदम नहीं रख सकता। ये कहना है यहाँ पे israel के जो कैटेज ने बोला। कैटेज ने कहा कि israel अपने लोगों की रक्षा करना और राष्ट्र की गरिमा बनाए रखना जानता है, चाहे गुटेरेस हो या ना हो। कैटेज ने कहा कि गुटेरेस को यूएन इतिहास में दाग के रूप में याद किया जाएगा। गुटेरेस ने क्या कहा था तो आप यहाँ पे देख पाएंगे, स्क्रीन पे यहाँ पे पोस्ट किया हुआ है, I condemn the broadening of the Middle East conflict with escalating after escalating. तो ये जो है कंडेम कर रहे हैं कि जो मिडिल ईस्ट में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है वो और बढ़ते चल जा रहा है। This must stop, we absolutely need a ceasefire. वो बोल रहे हैं कि ये रुकना चाहिए, ये एब्सोल्यूट सीज फायर करना चाहिए, पर ये निंदा नहीं कर रहे हैं यहाँ पे iran का जो 200 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किए, देश के कहीं भी वहाँ पे नागरिक को लग सकता था। पर सोचिए कि 200 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया गया पर वहाँ पे israel का एक भी नागरिक नहीं मरा। सोचिए इतना हमला होने के बाद भी एक भी नागरिक नहीं मरा, क्योंकि वहाँ पे बंकर बनाया जाता है, हर कुछ किलोमीटर पे, हर शहर पे बंकर बनाया जाता है। और जैसे ही इन लोगों को पता चलता है कि मिसाइल से हमला होने वाला है तो अलार्म बजा दिया जाता है और वो सायरन से लोग समझ जाते हैं और वो बंकर में छिप जाते हैं। और वही बंकर जो है यहाँ पे इन लोगों ने, israel के लोगों ने पैंडेमिक के समय भी यूज किया था। iran ने दागे हैं israel पर 200 बैलिस्टिक मिसाइल। israel द्वारा लेबनान में iran समर्थित सशस्त्र समूह हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमला करने और कमांडरों की हत्या करने के बाद इस्लामिक गणराज्य बौखला गया है। सोमवार को israel ने बेरूत में लक्षित जमीनी हमला और छापा शुरू किया है और यहाँ आमने सामने लड़ाई हो रही है। इससे गुस्साए iran ने मंगलवार रात को israel पर 200 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला कर दिया है। हालांकि इन्हें israel ने नष्ट कर दिया, जिससे हानि नहीं हुई। इससे युद्ध की संभावना बढ़ गई है। अब israel का कुछ और कहना है और iran का कुछ और कहना है। पांच पॉइंट्स में समझिए कि क्यों israel ने बैन किया है गुटेरेस को। दरअसल गुटेरेस israel की कई बार सीधी आलोचना कर चुका है। अब सोचिए कि ये यूएन का मेंबर है और यहाँ पे यूएस का साथ भी देता है, पर ये israel के तरफ से बोलता नहीं है कुछ iran के लिए, उल्टा israel को ही निंदा करता है, चाहे वो गाजा पट्टी में israel का एक्शन हो या फिर लेबनान पर हमला। गुटेरेस ने कई बार israel को असहज कर चुके हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ में israel के खिलाफ प्रस्ताव भी पास हो चुका है। संयुक्त राष्ट्र प्रमुख को israel से बाहर रखना israel और गुटेरेस के बीच लंबे समय से चल रहे विवाद को और बढ़ाने वाला है। गुटेरेस ने israel की ओर से नाराजगी भरी प्रतिक्रिया तब पैदा की जब उन्होंने कहा कि हमास का सात अक्टूबर का हमला अचानक नहीं हुआ और उन्होंने गाजा में इजरायली सेना द्वारा नागरिकों को हत्या की बार बार निंदा की है। israel लंबे समय से संयुक्त राष्ट्र और कई अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ विवाद में रहा है। हालांकि यह संबंध तब से एक नए निम्न स्तर पर पहुंच गया है जब से israel ने गाजा में अपना एक्शन शुरू किया है। संयुक्त राष्ट्र प्रमुख ने गाजा में इजरायली एक्शन को लेकर कहा था कि गाजा में हम जिस स्तर की पीड़ा देख रहे हैं वह संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के रूप में मेरे कार्यालय में अभूतपूर्व है। मैंने गाजा में पिछले कुछ महीनों में जिस स्तर की मौत और विनाश देखा है वो मैंने पहले कभी नहीं देखा है। तो ये गाजा में जो हमला हुआ उसका निंदा की है, पर ये जो वहाँ पे इजरायली लोगों पे हमला हुआ सात अक्टूबर को उसका निंदा नहीं की है। पिछले महीने के अंत में जब युद्ध लेबनान तक फैल गया और israel ने अपने मुख्य ध्यान हिजबुल्लाह पर केंद्रित कर लिया तो गुटेरेस ने कहा कि वह बढ़ती स्थिति और बढ़ती बड़ी संख्या में नागरिकों के हताहत होने से गंभीर रूप से चिंतित हैं। पिछले शुक्रवार को israel द्वारा हिजबुल्लाह नेता हसन नसरल्लाह की हत्या के बाद गुटेरेस ने सभी पक्षों से युद्ध के कगार से पीछे हटने की मांग की थी और कहा था कि क्षेत्र पूर्ण युद्ध बर्दाश्त नहीं कर सकता है। iran के israel पर हमले के बाद गुटेरेस ने मंगलवार को एक संक्षिप्त बयान जारी कर मध्य पूर्व संघर्ष के विस्तार की निंदा की और युद्ध विराम का आह्वान किया, लेकिन iran द्वारा israel पर मिसाइलों के बमबारी का कोई प्रत्यक्ष उल्लेख नहीं किया। israel पर हमले के बाद जी सेवन नेताओं के एक साथ जो बाइडेन ने फोन कर की बात, iran पर लगेगा ये नया प्रतिबंध। आपको मालूम है iran पे बहुत सारा प्रतिबंध लगा हुआ है। सबसे ज़्यादा अभी प्रेजेंट में देखा जाए तो रसिया पे सबसे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रसिया पे बैन लगा हुआ है, उसको एकदम आइसोलेटेड करने का काम किया गया है यूएस की तरफ से। और यहाँ पे फिर से iran को अभी एक नया प्रतिबंध लगाया जा रहा है। iran का तेल के लिए प्रतिबंध लगाया गया है कि iran का तेल कोई खरीद नहीं सकता है, इसलिए इंडिया जो है बहुत लंबे समय से iran से तेल खरीदता नहीं है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि iran पर नए प्रतिबंध लगाए जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने ये भी साफ कर दिया कि इस हमले के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और israel की सुरक्षा को लेकर अमेरिका प्रतिबद्ध है। israel पर iran के मिसाइल हमले के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने जी सेवन।
देशों के नेताओं के साथ फोन पर बात की। इस बातचीत के बाद iran पर नए प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। इसके साथ ही आगे कार्रवाई का चर्चा भी हुआ। बाइडेन ने साफ किया कि अमेरिका israel की सुरक्षा को लेकर प्रतिबद्ध है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म twitter पर जानकारी देते हुए कहा कि आज सुबह मैंने फोन पर जी सेवन नेताओं के साथ israel के खिलाफ iran के अस्वीकार्य हमले पर चर्चा की और नए प्रतिबंधों सहित इस मामले की प्रतिक्रिया पर चर्चा की। मैंने israel की सुरक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका की दृढ़ प्रतिबद्धता की फिर से पुष्टि की है। व्हाइट हाउस की तरफ से इस फोन कॉल की पुष्टि करते हुए कहा गया कि आज राष्ट्रपति बाइडेन जी सेवन नेताओं के साथ एक कॉल में शामिल हुए। उन्होंने israel के खिलाफ iran की अस्वीकार्य हमले पर चर्चा की और नए प्रतिबद्ध सहित इस हमले के जवाब का समन्वय किया है, क्योंकि जो iran हमला किया है वो ऐसा नहीं है कि israel के आर्मी पे हमला किया, वो कहीं भी हमला किया है, उससे पब्लिक को भी, जो इनोसेंट लोग हैं उनको भी यहाँ पे चोट लग सकती थी। राष्ट्रपति बाइडेन और जी सेवन नेताओं ने israel के खिलाफ iran के हमले की स्पष्ट रूप से निंदा की है। राष्ट्रपति बाइडेन ने israel और उसके लोगों के प्रति संयुक्त राज्य अमेरिका की पूर्ण एकजुटता और समर्थन व्यक्त किया है। israel की सुरक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका की दृढ़ प्रतिबद्धता की पुष्टि की है। israel iran युद्ध, iran को अब नहीं छोड़ेगा israel, सामने आया netanyahu का रिवेंज प्लान, करेगा दाने दाने को मोहताज। iran की ओर से मिसाइल हमले के बाद सबके मन में यही सवाल है कि israel क्या करेगा, वह किस तरह iran को हमले का जवाब देगा, कब जवाब देगा। इजरायली सेना ने अधिकारियों ने इसके संकेत दिए। साफ है कि israel अब iran को छोड़ने वाला नहीं है। प्रधानमंत्री बेंजामिन netanyahu ने रिवेंज प्लान तैयार कर लिया है। iran की रीढ़ पर वार करने की तैयारी है। उसके सामरिक स्थलों को निशाना बनाया जाएगा। जिस तेल के दम पे उसकी पूरी इकोनॉमी चलती है उसे तबाह करने का प्लान है। इससे iran दाने दाने को मोहताज हो जाएगा। एक रिपोर्ट के अनुसार मतलब बताया जा रहा है कि israel जो है हमला कर सकता है, जो वहां से ऑयल निकलता है वहां पे हमला कर सकता है, और जो इनके जो रडार वाले जो सेंसर वहां पे लगाए हुए हैं, मतलब समझिए कि जो iran जो खरीदा था रसिया से, जिस तरह यहाँ पे israel के पास आयरन डोम है उसी तरह वहाँ पे रसिया से खरीद, तो उसको नष्ट करने कर सकते हैं। इजरायली अधिकारियों ने एक्सियोस से कहा, हम पूरी तरह से तैयार हैं, जैसे ही सरकार की ओर से आदेश मिलेगा तुरंत अटैक करेंगे। सबसे पहले iran की ऑयल फैसिलिटी को निशाना बनाया जाएगा, तेल कुआं, ऑयल रिफाइनरी पर अटैक किया जाएगा, एयर डिफेंस सिस्टम तबाह कर देंगे। जो एयर डिफेंस सिस्टम है उनका, जहां से उनकी आर्मी को हथियार मिलते हैं, उन्हें भी मिसाइलों से उड़ा दिया जाएगा। कुछ बड़े नेताओं को भी निशाना बनाया जाएगा। iran कई साल से न्यूक्लियर बम बनाने की कोशिश कर रहा है, israel उसे भी तबाह करने का प्लान कर रहा है। पहले भी उसके कई साइंटिस्ट को मार चुका है। तो आपको मालूम होगा कि iran जो है अभी न्यूक्लियर बम बनाने में अभी जुटा हुआ है, और एक बार न्यूक्लियर बम बन जाता है तो उसके बाद जो israel अभी जो ओपनली अटैक करता है तो वो आगे चल के शायद ना करे उतना अटैक। तो इसी चीज़ को लेकर बोल रहा है कि जब भी बनने जाता है तो उसके साइंटिस्ट को israel मार देता है, जैसे ही मोसाद को मालूम चलता है तो। और अगर जहाँ न्यूक्लियर बम बनाने का प्रक्रिया चल रहा है वहाँ पे अगर नष्ट कर दिया जाता है तो कहीं ऐसा ना हो कि iran के साथ में चाइना और रसिया भी आ जाए। बस आदेश का इंतजार है। इजरायली अधिकारियों ने कहा, अगर हमें सरकार की ओर से आदेश मिले तो उनके परमाणु प्रतिष्ठानें हम हमला करेंगे। इस तरह का अटैक होगा जिसकी कल्पना iran ने कभी नहीं की होगी। फाइटर जेट्स iran के अंदर घुसकर बमों की बारिश करेगा। अप्रैल में जब israel ने iran पर मिसाइलों और ड्रोनों से अटैक किया था तब israel ने बड़ी कार्रवाई नहीं की थी, लेकिन इजरायली अधिकारियों का दावा है कि इस बार का हमला काफी भयानक होगा। तो I hope कि आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा सारा कुछ, किस तरीके से israel ने क्यों किया, जो गुटेरेस है उनको बैन कर दिया गया है, क्योंकि गुटेरेस जो है अभी तक सात अक्टूबर से अभी तक जो भी हमला होते हुए आया है वो जो है वो कार्रवाई जो वो पोस्ट करते हैं निंदा नहीं किया है अभी तक iran का या फिर हिजबुल्लाह या गाजा में जो हुआ वो सिर्फ निंदा कर रहा है israel पे। तो उस कारण से ये इतने लंबे समय से करते हुए आ रहा है निंदा। इस कारण से ही israel जो है वो बहुत गुस्सा हो गया और बोल दिया है कि वो अगर हमारे ज़मीन पर पैर रखता है तो उनको जेल में भर दिया जाएगा। और आप सोच के देखिए कि कोई ऐसा देश नहीं है जो गुटेरेस जो यूएस के ये यूएस के बड़े मेंबर हैं उनको खुलेआम ये चुनौती दे सके, और ऐसा कोई भी देश नहीं है जो खुले में चुनौती दे दे कि वो हमारे देश में आए और हम उसको जेल में भर देंगे। नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। तो अभी हाल ही में आपको मालूम होगा कि कल परसों कहीं बात है जब iran ने israel पे 200 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया है। तो उसी चीज़ को लेकर यहाँ पे यूएस के जो महासचिव हैं antonio guterres, तो इन्होंने एक बयान जारी किया, twitter पे पोस्ट किया है। तो उस चीज़ को लेके, उस पोस्ट को लेके यहाँ पे israel खफा है इसने, और इतना खफा है कि इनको जो है यहाँ israel के ज़मीन पे बैन कर दिया गया है कि अगर वो israel के ज़मीन पे कदम भी रखें तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा। इस हद तक गुस्सा है। तो वो क्यों गुस्सा है, किस लिए गुस्सा है, क्या स्टेटमेंट था, क्या जारी किया गया था, तो वो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। israel ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव पर प्रतिबंध लगाया, iran की निंदा ना करने पर भड़का, क्योंकि आपको मालूम है iran जो है 200 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया और इन्होंने पोस्ट में उनकी निंदा करना चाहिए पर वो निंदा किए नहीं। मध्य पूर्व देश में बढ़ते तनाव के बीच israel ने संयुक्त राष्ट्र यूएन के महासचिव।